गांगुली ने क्या साफ कब मैदान पर उतर सकती है टीम इंडिया इंग्लैंड और वेस्टिंडिस के बीच आठ जुलाई से टेस्ट स्वीरीज के जड़िये क्रोना काल में इंटरनेशनल क्रिकेट की शुरुआत होने जा रही है लेकिन BCCI के अध्यक्ष शौरफ गांगुली का कहना है कि ऑगस्ट से पहले भारतिय क्रिकेट चीम का ट्रेनिंग कैम्प सुरू नहीं किया जा सकता टीम इंडिया ने मार्च के मद्य से ही कोई इंटरनेशनल क्रिकेट सीरीज नहीं खेली है क्रोना वाइरस के कारण दुनिया भर में सभी स्पोर्ट्स एवेंट या तो रद कर दिये गए हैं या फिर स्थगित हो गए हैं सौरफ गंगुली ने साफ किया कि आउगस तक तो भारत्य क्रिकेट टीम के मैदान पर उतरने का आसार नहीं है सौरफ गंगुली ने एक नीजी समचार चैनल को दिये इंटरव्यू में कहा टीम इंडिया के खिलाडियों का ट्रेनिंग कैम्प आउगस से पहले शुरू होने की संभावना नहीं है हाला कि सरकार ने जब क्रिकेट स्टेडियम खोलने की अनुमती दी तो कुछ खिलाडियों ने प्राक्टिस करने स्टार्ट कर दी है सूत्रों के मुताबिक BCCI IPL सीजन 13 का आयोजित 25 सतंबर से 1 नमंबर के बीच कराने के बारे में सोच रहा है यह भी संभावना है कि BCCI IPL सीजन 13 को विदेश में आयोजित कर सकता है